So welcome guys, welcome to my channel yoga with Dr Rajan. So दोस्तों, आज फिर से मैं एक न्यू वीडियो लेके आया हूँ, न्यू लॉन्ग वीडियो, जिसमें आप मैं आपको बताऊंगा आज जो सीक्वेंस वाइज अगला आसन है जो है Virbhadra आसन। सो दोस्तों, Virbhadra आसन जो है सीक्वेंस वाइज जो है उसके बाद जो लास्ट किया था उसके बाद Virbhadra आसन आता है। तो Virbhadra आसन आज मैं आपको बताऊंगा। तो लेट्स स्टार्टेड, करते हैं स्टार्ट Virbhadra आसन। सो दोस्तों, Virbhadra आसन के मैं फायदे बताता हूँ। Virbhadra आसन जो कि बहुत ही इफेक्टिव आसन है, चाहे वो मेल है चाहे वो फीमेल है, और बच्चे भी कर सकते हैं और, और ओल्ड एज के जो हैं वो भी कर सकते हैं। This is very good for the lower limbs pains, lower limbs की क्रैम्प्स हैं जो, और हमारे अगर किसी को डायबिटीज़ है तो उसके लिए डायबिटिक न्यूरोपैथी एक हो जाती है, हमारी नंबनेस आने लगती है और बड़ी पेन होती है यहाँ पे पैरों में, जिसको डायबिटीज़ होती है तो उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव है। तो स्टार्ट करते हैं Virbhadra आसन। सो गाइस, हम पहले लेफ्ट साइड में करेंगे, उसके बाद राइट साइड में करेंगे। सो दोस्तों, बहुत ही सिंपल आसन है। जैसे कि मैं पहले भी अपनी वीडियो में बताता रहता हूँ, yoga, the real meaning of yoga is deliverance from contact with pain and sorrow. कोई भी पोज करिए, सिंपली पोज करिए आप, उसको योगा होता है, पर उसके लिए उसको थोड़ा देर स्टे करना होता है, तो इसको योगा कहते हैं, yoga asana कहते हैं। जैसे कि योगा, अगर बोला जाए, योगा आसन जो है, हमारे जो अष्टांग है, आठ अंग है, उसमें जो आसन एक पार्ट है, जैसे यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणम ध्यान समाधि, इसमें यम नियम आसन आसन तीसरे नंबर पे आता है, तो योग आसन इसको बोला जाता है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं योग आसन का जो Virbhadra आसन, तो लेफ्ट साइड में करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आ, हम ऐसे खड़े हो जाएंगे, बिल्कुल ऐसे, और जो आपकी राइट लेग है और लेफ्ट लेग उसके परपेंडिकुलर होनी चाहिए। जैसे कि मैंने पहले भी त्रिकोण आसन में बताया था आपको। तो ये जो आसन्स हैं ये हमारी योगा की फाउंडेशंस होती हैं। ये अगर ये आसन्स आप अच्छी तरह से कर पाएंगे तो आप कोई भी आसन जो है बड़े इजीली कर पाएंगे। सो गाइज, ये ऐसे बिल्कुल सीधे लेफ्ट साइड लेफ्ट लेग को बिल्कुल स्ट्रेट रख के उसका जो फुट है और राइट साइड उसके परपेंडिकुलर होना चाहिए, और अपना जो ये जो हमारा ट्रंक रीजन है उसको दूसरी साइड ऐसे करके और उसको नीचे करेंगे, थोड़ा बेंड होकर, जितना आप बेंड हो सकते हैं, और हैंड्स को बिल्कुल ऊपर तक करेंगे। So this is very good for the lower limb cramps, जो हमारी हैमस्ट्रिंग मसल्स हैं उनके लिए बहुत इफेक्टिव। जो जिम जाते हैं गाइस उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव, उनका जो हैमस्ट्रिंग मसल है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। So this is a Virbhadra asana and धीरे धीरे हम इसको ऊपर लेके जाएंगे। सो इसी तरह गाइस हम राइट साइड में आपको करके बताऊंगा Virbhadra आसन।
सो, बिल्कुल सेम जैसे हमने पहले किया था, लेफ्ट लेग ऐसे रखेंगे और, और राइट लेग इसके परपेंडिकुलर कर देंगे। आपका फुट जो है वो टुवर्ड्स द लेफ्ट लेग होना चाहिए। तो ये बिल्कुल ऐसे करके और सेम थोड़ा सा बेंड होकर, ये देखिए हमारे जो लोअर जो हैमस्ट्रिंग मसल्स हैं इसमें काफ़ी खिंचाव आता है, काफ़ी खींचा जाता है और जिसको न्यूरोपैथी होती है डायबिटिक पेशेंट्स को, उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव। और ये थोड़ा सा बेंड होकर और सीधे हाथों को ऊपर कर देना है और बिल्कुल स्ट्रेट रहना है। तो धीरे धीरे ऊपर आएंगे। So this is the Virbhadrasana. So दोस्तों, इस आसन को करने से आपकी जो लोअर लिम्स की जो है काफ़ी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। और जैसे कि मैं डॉक्टर हूँ और मेरे पास पेशेंट्स आते हैं कि हमारे हमें मोस्टली जो फीमेल्स होती हैं, जो नाइन टू फाइव वुमेंस होती हैं या जो मेंस होते हैं, उनके लोअर लिम्स क्रैम्प्स बड़ी रहती हैं क्योंकि ज़्यादा सिटिंग जॉब होती है तो ज़्यादा वो है बैठने की वजह से उनकी जो है लो, लोअर लिम्स में क्रैम्प्स और पेन रहती हैं जब रात को सोते हैं। तो दोस्तों इसका ध्यान रखिए, योगा ज़रूर कीजिए। योगा हमारे बॉडी, माइंड एंड सोल को लाइंड करता है और प्लीज़ इसका ध्यान रखिएगा। योगा डेली कीजिए, मैं और मेरे साथ कीजिएगा। मैं डेली आपको योगा जो है कुछ ना कुछ शॉर्ट्स डालता रहता हूँ और कुछ में उसमें कुछ सीखने वाली चीज़ें होती हैं कि किस डिजीज़ में क्या करना चाहिए, इसमें किस में कॉन्ट्राइंडिकेशंस होनी चाहिए। सो this is my जो हमारी वीडियो थी उसमें Virbhadra asana के बारे में मैंने आपको बताया। तो इस तो गाइस योगासन ज़रूर कीजिए, ज़रूर कीजिए। Yoga is very effective. Yoga करने से आप, आप बिल्कुल यंग रहेंगे, आपकी जो, जो डेड सेल है वो रिजुविनेट होंगे और आप बिल्कुल यंग लगेंगे टिल डेथ, और आप एक्टिव रहेंगे। आपकी ब्रेन की कोई भी डिसऑर्डर्स हैं या कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, मेमोरी कम हो रही है, और उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव। और एक गाइस बड़ी सो ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, see you next video.